एडवांस Jarvis Project tutorial का ये कोई पार्ट है ही नहीं। इस वीडियो में मैं जो दिखाने वाला हूँ, ये मैं पार्ट फाइव या फिर पार्ट सिक्स में एक्सप्लेन कर चुका हूँ। फिर भी मेरा इसका जो डेमो वीडियो था, उस डेमो वीडियो में बहुत सारा क्यूरीज आए कि पर्टिकुलर इस टॉपिक के ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बना दूं, तो इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। वीडियो बहुत ही छोटा होने वाला है। जैसे कि आप देख सकते हो, प्रिंट करवाने के लिए ये कोड होता है तीन लाइन का। आप देख सकते हो ये ओनली तीन लाइन का कोड है। अगर आप मेरा ये Jarvis पार्ट वन से फॉलो नहीं कर रहे हो तो आपको ये ऊपर जो बनाया हुआ है प्रोग्राम बॉडी, इसको आपको बनाना पड़ेगा। ये एनवायरनमेंट हमने पार्ट वन पे सेटअप किए थे, लेकिन आप अगर ये नहीं देखे हो तो आपको ये अभी बनाना पड़ेगा। तो आपको क्या करना है, अगर आप ओनली चाहते हो कि Jarvis वो टाइप करे जो आप मुंह में बोल रहे हो, मतलब आप ऑडियो में इनपुट दे रहे हो, Jarvis उसको टाइप करते जा रहे हैं। एंड आप अगर चाहते हो कि जो आप बोल रहे हो एज it is print हो जाए, मैं यहाँ पे ये जो दिया है 0.1 सेकंड, मतलब 0.1 सेकंड टाइम लेके Jarvis ये टाइप करेगा। लेकिन आप अगर चाहते हो कि आप जो बोलोगे Jarvis एज it is कोई टाइम ना लेते हुए प्रिंट करवा दे, तो आपको ये जो पोर्शन है ये पोर्शन आपको रिमूव कर देना है। एंड अभी आते हैं ऊपर, आपको ये PyAutoGUI को आपको इंस्टॉल भी करना पड़ेगा। इंस्टॉल कैसे करते हैं, यहाँ पे आके आपको लिखना है pip install then PyAutoGUI, then आपको दे देना है एंटर। इससे क्या होगा, इससे यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा। मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है तो यहाँ पे सेटिस्फाइड दिखाएगा। देख सकते हो रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाइड दिखा रहा है क्योंकि मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। तो अभी आते हैं ऊपर, यहाँ पे हमने क्या करवाया, आप जब कुछ बोलोगे उसके अंदर अगर ये टाइप वर्ड इंक्लूड होता है तो ये जो एल्स if statement है ये सेटिस्फाई हो जाएगा। Then ये दो कोड, ये दो लाइन कोड रन हो जाएगा। तो अभी आप बोल रहे हो कि टाइप Jarvis, तो वो क्या करेगा, वो जो टाइप करेगा वो तो टाइप Jarvis ऐसा लिखेगा ना, वो ओनली Jarvis नहीं लिखेगा। इसीलिए हमने यहाँ पे जो टाइप वर्ड आप बोल रहे हो उसको रिप्लेस करवा दिया, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आप टाइप बोल के जो बोलोगे वो टाइप होगा, टाइप वर्ड जो आप बोल रहे हो वो टाइप नहीं होगा। उसके बाद यहाँ पे ये टाइपराइटर फंक्शन से जो रीअसाइन्ड क्यूरी है, मतलब क्यूरी से हमने टाइप वर्ड को, को रिमूव किया है, then जो क्यूरी होता है उस क्यूरी को PyAutoGUI dot typewriter print कराएगा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो।